नमश्कार दोस्तो, तो कैसे हैं आप? तो दोस्तो आज हम बात करेंगे एक एसी मैनिफिक्स टेशन टेकनीक के बारे में जो आपकी दुनिया बदल कर रखतेगी जी हाँ दोस्तो दोस्तो इस टेकनीक को निकोला टेसला सिक्रिट कोर भी कह जाता है ये टेकनीक एक बेहत पावर्फू टेकनीक है जिसे वर्ड फेमस लोगों ने अपनी लाइफ में अप्लाई करने के बाद बहुत सारे अच्छे और पॉजिटिव परिणाम देखे हैं इस टेकनीक को उन्होंने अपने लाइफ में अप्लाई किया और सक्सेस को पाया है दोस्तों जैसे आप देखते हैं दुनिया आपके लिए वैसे ही बन जाती है आपकी विशिस को पूरा करने में आपकी मदद करेगी इस टेकनीक को निकोला टेसला सिक्रेट कोड भी खा जाता है तो बने रहे हैं वीडियो में लास्त तर क्योंकि आज का वीडियो बहुत इंट्रस्टिंग और थोड़ा सा लंबा होने वाला है तो चलिए दोस्तों बात क आफ एक सके आपके आज पास कैसे लोग रहते हैं ये सब एक इफएक्ट है और इसाथ को आसांए से लेख नहीं पाते औरPLE शाठेगे और ह। हम सब के पास कोई ना कोई गोल जरूर होता है आप में से कुछ लोग अच्छी जॉब की तलाश में होगे कुछ लोग अपने लाइफ को नेक्स लेवल पर ले जाना चाहते होंगे इन सब गोल्स को असानी से पूरा करने के लिए हमें जरूरत है एक positive mind की तो चलिए दोस्तों अपने गोल्स को पूरा करने के लिए और इस manifestation टेक्नीक को अपनाने के लिए हम आगे बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन का बटन दबा कर आल पर भी तेक कर दें जिससे कि आपको हमा को अपनी जिन्दगी में चाहिए उसे अपनी तरफ अट्रेक्ट कर सकते हैं यह टेक्नीक 19 सेंचरी के जाने माले साइंटिस निकोला टेसला की एक बहुत ही आसाधारन ठेयोरी है रेडियो एसी और रिमोट कंट्रोल के इन्वेंटर के रूप में आप निकोला टेसला को प आज इस सिक्रिट को यूज करने के बाद आप भी अपनी जिन्दगी को बदल सकते हैं और अपनी विशिस को पूरी कर सकते हैं ज़रूरत है तो सिरफ पूरा विश्वास रखने की तब ही आप अपने गोल्स को पूरा कर पाएंगे इस ठेयोरी के बारे में निकॉला ने ब किलता है उस कौर्टर में जो 369 के मल्टिप्लाइज हैं और बाकि 3-4 के एंगल 270 डिगरी होते हैं जो कि 369 के मल्टिप्लाइज हैं इन एक्जामबल्स से हमें साफ साफ समझ आता है कि टेसला हमें क्या बताना चाहते हैं उनकी आगे की डिसकवरीज में भी ये बात साफ ये पैटरन डिकोट करने के बाद टेसला ने ही कह दिया कि अगर आप 369 की ताकस समझ लेंगे तो आप यूनिवर्स के सीक्रिट दर्वाजे को भी खोड़ लेंगे और इससे आपके जिंदगी आसानी से बगल जाएगी और आप वो सब पा सकतेंगी जो आप उमें इसको पूरा करने का जरिया रहेगा एफिमेशन सेंपल पॉजिटिब डिविनेटिट स्टेटमेंट्स होते हैं जो हम कुछ से बोलते हैं जैसे कि वो हम असल जिंदगी में पा चुके हैं एक्जामपल के लिए अगर मेरी जिंदगी में बहुत तनाव है और मैं खुश रह मेरी करती हैं और हम वो चीज़े अट्रैक्ट करने लग जाते हैं में कुछ रहने में मदद करेंगी रहा में रहते हैं को बार बार रिमाइंड कराते रहती है कि अपनी गोर और विशिस पर फोकस रहना है जब कोई मुश्किल आ जाए तो ये affirmations आपको उन मुश्किलों से बाहर निकलने का solution बता दिया है तो चलिए इसको और डिटेल में समझते हैं ये 369 मैंने fixation टेकनीक कैसे काम करती है दोस्तो इस टेकनीक में नमबर 369 बहुत महत्व है निम्बरोलोजी में नमबर 3 युनिवर्स के direct source से related है जहां ये माना जाता है कि इंसान के सभी wishes यहीं से originate होते हैं अगर आप नमबर 3 की power को समझ लेंगे तो आप युनिवर्स के root पर होगे और आपके सभी wishes चुटकियों में पूरी हो जाएंगे हिंदू religion में नमबर 3 को bless माना जाता है आपने Trinity of Gods के बारे में जरूर सुना होगा ब्रह्मा, विष्णू, एन्महेश भगवान शिव के 3 मेत्रों जो signify करती है को signify करता है इसे जगा कर आप अपनी अंदर की उर्जा का परभाव कर सकते हैं जो एक माध्यम बनेगा आपको आपके wishes से मिलाने के लिए और इसे energy के साथ आप उन सब ही बादाओं से लड़ सकतेंगे जो आपके wishes को पूरी होने से रोग रही है अगर हम Old Testament Book of Genesis को परटेंगे तो हमें पता चलेगा कि भगवान ने भी 6 दिन लिये थे इस universe को बनाने के लिए ये astrology में Venus planet से भी जुड़ा है जो की प्यार का परतीक है हमारे आज पास की जो maximum चीज़े हैं वो carbon से बनी है coincidentally उसका भी atomic number 6 ही होता है हम सब कहीं ना कहीं अपने पास से जाना effect होते हैं जिसके वज़ा से हम conference के साथ नई चीज़ों को accept करने में थोड़े जिज़कते हैं number 9 इसी past को हम से अलग करने में हमारी मदद करता है और हमारे अंदर self doubt और negativity को खतम करता है ताके हमाराम से नई opportunities को गरे डगा सके Bible में भी हमें भवान की पवित्र आत्मा के 9 fruits के बारे में पता लगता है faithfulness, gentleness, goodness, joy, kindness, longsurfing, love, peace and self-control तो दोस्तों आपने देखा ये तीनों number बहुत ही खास हैं और इनके systematic और synchronistic use से हम universe के secret door को असानी से खोल कर अपनी मन पसंद चीज़ों को ले सकते हैं ये ठीक वैसे ही होगा जैसे आप अपने घर के फ्रिज से पानी या कोई fruit लेकर खाते हैं सच में इतना असान है बस आपके अंदर विश्वास होना चाहिए पूरे conference से universe को अपने wish बताए सिर्फ ये सोच कर के जो भी चीज़ आपको चाहिए वो आपको जुरूर मिलेगी और आप उसके असली हगतार है तो आई आप जानते हैं कि इस टेकनीक में क्या करना है तो अब तक आप 369 की पावर को समझ चुके हैं तो अब आप भी तयार हैं खुशियों के उन दरवाजों को खोरने के लिए जो कोई भी हो सकता है prosperity का, खुशियों का, healthy जिंदगी का, financial independence का, love relationship का, नई career opportunities का कुछ भी जो आप अपनी जिंदगी में चाहते हैं step 1, अपनी wish को जानिए कि आपको क्या चाहिए step 2, आप ये मानी के आपके wish पूरी हो चुकी है और आप शुकर कुजार रहें जब तक आप किसे wish पर विश्वास नहीं कर पाएंगी तब तक वे wish हमेशा doubt में ही रहेंगी और कभी भी आप उसे अपनी तरव अट्रेक्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप उसे अपनी जिन्दगी में लाने के लिए mentally ready नहीं है दोस्तों अपने wish को पूरी तरहा से अपनी life में लाने के लिए हमारा mentally ready बहुत जरूरी है हमने पहले एक wish का जिकर किया था जो ये था कि मैं बहुत खुश हूँ और अच्छा महसूस कर रहा हूँ आपने अक्सर देखा होगा कि जो लोग अक्सर तराव से गिरे होते हैं तो वो कोई भी छोटी सी बात पर भी जोर से हस देती है ये आपको थोड़ा अजीब लगेगा लेकिन उस वक्त उन लोगों को हसने का सरफ एक पहाना चाही होता है यही उनके wish होती है कि वो खुश रहे और मस्कुराएं जब आप खुश रहना शुरू करते हैं तो आप आसानी से उन सब चीज़ों को अपनी तरफ अट्रेक्ट करते हैं जिससे आपको खुशी मिलनी शुरू होती है यूनिवर्स आपकी वाइब्रेशन को मैच करती है और आपके पास हर वो चीज़ भीशना शुरू करती है जो आपको खुशी दे दोस्तो अगर आप भी हमेशा शुकर गुजार रहेंगी तो आपके विशिस दुगनी स्पीट से आपके दरफ आने के लिए अट्रेक्ट होंगी इसे हम ग्रैटिटूर प्रिंसिपल कहते हैं जो यूनिवर्स पे सीक्रेट इंक्रिडिन्ट जैसा काम करता है आप बस विशिस को पॉजिटिव रखिए जो आपको खुश रखे और विश करें कि कभी किसी का बुरा ना हो खुशिश करें कि एक बार में ही विश पर काम करें इससे आपका फोकस और एनरजी कॉंस्टिट्रेट रहेगी जिससे कि यूनिवर्स को आपके पके इरादे का पता चलेगा स्टेप थ्री हर दिन की साथ जब भी आप उठते हैं तो आपको उठकर सबसे पहले अपने विश को त्री टाइम एक टायरी पर लिखना है इसके लिए आप कोई छोटी कॉपी का भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसे अपने बैट के पास रखे ताकि सुबह उठकर आपको उसे ढूरना ना पड़े लेकिन यात रहे कि विश लिखने के टाइम आप पूरी तरह से पॉजिव हो और उस विश को विजुलाइज करें आप ये सोचें कि आपके विश पूरी हो चुकी है और आप बहुत खुश हैं और आपके अंदर उस विशिस को पूरा होने के बाद क्या चेंजिस नजर आ रहे हैं उस एहसास को महसूस करें एक्जामपल के तोर कर अगर आपके विश्टानाओं से दूर रहेंगी है तो लिखें मैं बहुत खुश हूँ और बहुत अच्छा महसूस कर रहा हैं इस लाइन को लिखने के वक्त आप उस पल में चले जाएंगे जहां सिरफ खुशियों के फीलिंग होगी विशुलाइशन से आफ फ्यूचर को प्रेजट में जी सकती हैं इसके लिए हम सुभा ही विशुलाइज करेंगे कि हमारे सारे काम जो रुकी थी जिसके हमें चिंता थी वो सब हो चुके हैं और विशुलाइज करेंगे उन कामों के होने के बाद आप कैसा महसूस कर रहे हैं आपके आस पास क्या चेंजिस हो रहे हैं उस खुशी को महसूस करें उस पल को इंजॉय करें दोस्तों इन रुकी हुए कामों के हो जाने के बाद आपको जो कॉन्फिन्स आता है आप उसको अपनी लाइफ में महसूस कर पाएंगे और उसी confidence को लेकर आप अपने दिन की शुरुआत करें इन सब कामों के हो जाने के बाद आप कैसा feel कर रहे हैं आपके friend relatives आपको इस्ज़त दे रहे हैं visualize करें उस एक हर चीज़ को जिसे आप पाना चाहते हैं आप देखेंगे कि आपके चहरे पर एक गहरी मुझकान आ चुकी हैं इन सब चीज़ों को visualize करके इस feelings के साथ अपनी wishes को आपको तीन बार लिखना है और उसके बाद diary को बन करकर रख देना है इसके बीच आप कोई भी self doubt ना आने दे अगर आपको कोई negative विचार आई भी तो उसी positive विचार में बतले confident रहे अपने wish को लिखने के बाद universe को thank you बोल कर diary या copy को साहिब में रख दे और अपने रोज के कामों में लग जाए इस feeling के साथ कि आप सब कुछ पाने के असली दाविदार है आप deserve करते हैं हर वो चीज जो आपने wish की है इसके बार बारी आती है जादूई नमबर 6 आप दोपैर के आसपास उस copy को फिर से निकाल ले जिस पे आपने अपने wishes लिखी थी और जैसा आपने सुबह तीम बार उस wish को लिखा था वैसे ही अपने wish को 6 बार लिखे उसे एहसास के साथ उसे feelings के साथ इस पार जब आप अपने wishes लिखेंगे तो आपको energetic vibes आएगे क्योंकि सुबह ही आपने wishes की secret tour को नॉप कर दिया था और अब आप इन feelings को amplify कर रहे हैं फिर से पूरे विश्वास के साथ आप 6 बार अपने wish को लिखें और उन vibes को feel करें जो आपको इन wish को पूरी करने के बाद आएंगे उस एहसास में जीए उसके बार डाइडी को side में रखकर फिर से लग जाएं अपने डेली के काम में एक confident outlook के साथ कि हर वो चीज जो आप चाहते हैं वो आपको मिलेगी अगर आप कहीं job करते हैं या बाहर जाते हैं तो आप इस टाइडी को उपने साथ ही carry करें और दुपहर में थोड़ा वक्त निकाल कर इस process को complete करें आप जितना sincere रहेंगे आप जितना sincere रहेंगे और लगन से पूरे process को करेंगे आपके wishes भी उतनी जंदी पूरी होंगे उससे इस universe को आपकी determination का पता लगेगा अगर आप अपने goals के लिए संसेर होकर पूरी process को नहीं करेंगे तो आप इस universe से कैसे expect करेंगे कि वो भी अपना काम करें तो बस आप संसेरली अपना काम करें तो अब बारी है last number 9 की अब रात को सोने से पहले फिर से अपनी डायरी को निका लें और इस बाद आप अपने wishes को 9 पार लिखें उन्हीं फीलिंग्स के साथ जो आपने सुबह और दोपैर को में सूस की थी ताके number 9 से जुड़ी होई magical powers आपको अपने पास से अजाद करा कर नहीं राहों पर ले जाएं जहाँ पर आपके wishes आपका इंतजार करें हैं normally हम dreams को discuss नहीं करतें यह मान कर कि dreams में कुछ भी होता रहता है पर जब आप इस number 9 की power को सोते वक्त जगाते हैं तो यह बिल्कुल possible है कि आपको अपने सपनों के थ्रू कोई इशारा मिले हो सकता है कि आपको अपने wishes को पूरी करने के लिए कोई रास्ता मिले जिसे आपने कभी सोचा भी नहों और वो रास्ता सीधा आपको अपने गोल पर ले जाए दोस्तो इस तरह से आप एक दिन में 369 के टकनीक के एक साइकल को पूरा कर पाएंगे आप यकीन करिए कि इस एक साइकल को पूरा करने से ही आपको एक अच्छी फीलिंग आनी शुरू हो जाएंगी और आप अपने विशिस को अपने लाइफ में फील कर रहे होंगे इसी तरह आपको इस टकनीक के पूरे 45 साइकल को पूरा करना है डेली कमिटेड हो की पूरी फीलिंग्स और पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना है अपने विशिस की पूरी होने की कुशी को महसूस करते हुए आपने इस साइकल को 45 डेस तक करना है हमेशा अपने विशिस की कॉपी संभाल कर रखें ताकि जब आपके विशिस पूरी हो जाएं तो आप अपने दूसरे wishes इसी copy में attract करना शुरू कर दे दोस्तो इस process में ज़रूरत सिर्फ इस बात की है कि आप positive रहे और sincere रहे और खुद पर विश्वास रखे ये ध्यान रखें कि जब आप इस 369 ritual को activate करे तो आप computer का use ना करे क्योंकि दोस्तो लिखे हुए word बहुत powerful होते हैं और उन्हें आप अपने हाथों के द्वारा सीथे अपने subconscious mind में महसूस कर सकते हैं और काफी deep level पर ले जाकर अपने emotions को activate कर सकते हैं ये emotion vibes, universe के matching vibes और conditions को आपकी तरफ attract करेगी और आपके wishes को पूरा करने वाले वक्त को कम करने में मदद करें Step 4 अपने विश्वास पर नाली पर काम करें दोस्तो आपके विचार ही आपको बनाते हैं एक research के हिसाब से हमें दिन में 60,000 से जादा विचार आते हैं और हम अपने जिन्दगी में क्या achieve करते हैं ये हमारे thought के management पर depend करता है जब आप 369 वाच्चुल को follow करते हैं तो आपको साथ ही अपने विचारों पर भी काम करना होगा जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया था कि जब आप 369 वाच्चुल को follow करेंगी यूनिवर्स एक सिस्टम से चलता है नीचर के लॉस कफ़ी सर और सटीक है इसको follow करके इनसान ने बहुत सारे innovation की है पर ये सब तभी मुंगिन हो पाया है जब आपने नीचर के लॉस को समझा और विश्वास करके उन लॉस को अपने benefit के लिए यूस किया कभी भी उनके अगेंज नहीं करे बस उस follow स्टेट में रहते हुए अपने रिजर्ट्स को अचीव किया तो आपको इस बात पर यकीन रखना है धौर्स में एक हुमन विचार बनाए इनसान जैसे कि हमने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था यथा द्रिष्ठी तथा श्रिष्ठी आप जिस रंग में दुनिया को देखेंगे दुनिया उस रंग में रंग जाएगी तो अब आप तेर बिलकुल ना करें यूनिवर्स को अपने रंग का डिस्क्रप्शन देदे और आराम से बैट कर 369 मैनिफिक्स्टेशन टेकनीक के रास्ते यूनिवर्स को अपने सपनों में रंग बढ़ने दे बस आप अच्छे विचारों का सुभे तो बैर और रात में अच्छे से यूज़ करें बाकी सब छोड़ दें यूनिवर्स की मैजिकल पावर्स पर ताकि आपके विचिस और उनके पूरी होने की बीच की दूरी आसानी से मिच सके Let the universe dance to your wishes हम आशा करते हैं कि इस मैथर से आपकी हर वो विच पूरी हो सके जो कही न कही किसी कारणों से अब तक रुकी होई थी वो सारी बाधाई दूर हो और आप अपने वन चाहे wishes को अपने जिन्दगी में अट्रैक कर सके और एक अच्छी जिन्दगी जी सके Thank you तो दोस्तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा यह हमें like and comment करकर ज़रूर बताए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें थाकि वो भी अपने wishes को आज सानी से पूरा कर सके याद रही दोस्तो अगर आप किसे के लिए अच्छा करते हैं तो universe आपको दुगना वापस करती है तो दोस्तो उमीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर ले और जुड़े नहीं हमारे चैनल के साथ ऐसी ही और अमेजिंग वीडियो के लिए धन्यवाद